मेरे साथ बने रहने के लिए और मेरे लैटेस्ट वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और साथ में घंटी के बटन पर क्लिक कर दीजिए जिससे आप मेरी आने वाली नई वीडियो को नोटिफिकेसन पासकेंगे और उसको आप देख सकेंगे हलो दोस्तो आज की इस पीडियों में आपको बताऊँगा कि आप अपने मॉबाइल में इस तरह का वाल पेपर कैसे लगाएंगे दोस्तो आप देख सकते हैं कि कितना 23 वाल पेपर है और आपके mobile का लूप कुछ अलग कर देता है तो दोस्तों इस तरह से आपको उसमें बहुत सारे फोटो मिल जाएंगे जो मैं आपको दिखा देता हूं ठीक है अभी मैं आपको इसको यूज करके बताऊंगा कि आपको किस तरह से करना है आप देख सकते हैं कि आपको इस तरह से बहुत सारे फोटो मिल जाएंगे तो दोस्तों आपको इस सब एक application में मिलेगा तो चलिए हम देख लेते हैं कि वह application कौन सी है और हम उसको कहां से डाउनलोड करेंगे ठीक है तो दोस्तों इस application का नाम है face test जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं पहले से अलेरी install करके रखा हूँ अगर आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे तो आपको हाप पे पैसा देना पड़ेगा लेकिन दोस्तों अगर आप इसको फिर्य में दोस्तों काफी मज़ेदार है अगर आप इसको यूज करेंगे तो काफी मज़ा आने वाला है ठीक है आपको इसमें अलग-अलग तरह के डिजाइन मिल जाएंगे आप देख सकते हैं तो दोस्तों जैसे मुझे इस फोटो को सेप करना है तो मैं कैसे सेप करूँगा आपको सिंपली इसको उपर की तरफ स्लाइड कर देना है ठीक है तो मैं स्लाइड कर देता हूँ आप देख सकते हैं कि स्लाइड हो गया अब आपको यहाँ पे एक option मिल जागा set wallpaper का मैं इस पे click कर देता हूँ जैसे ही मैं इस पे click करूँगा यह मेरा wallpaper बन जाएगा अब मैं इसको cut करके आपको दिखा देता हूँ ठीक है अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा wallpaper बन चुका है ठीक है तो इस तरह से दोस्तों आप अपने mobile में अलग-अलग तरह का wallpaper लगा सकते हैं और अपने mobile को कुछ अलग look दे सकते हैं ठीक है तो दोस्तों अगर आप कोई वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा तो प्लीज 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 एक like और एक share जरू कीजिए अगर आप मेरे चैनल पर पहली बारा हैं तो subscribe जरू कीजिए तो ठीक है दोस्तों मिलते हैं अगली बार इसी तरह एक नए interesting वीडियो के साथ में ठेक केर बाबाँ